जय हिंद दोस्तों, जब पूरा देश न्यू ईयर की खुशियां मना रहा था, तब देश के वीर सपूत बॉर्डर पर देश की रक्षा कर रहे थे। उन्हीं वीर सपूतों में से एक वीर सपूत है शहीद Shamsher Singh Chauhan, जो कि माँ भारती की रक्षा करते हुए सियाचिन बॉर्डर पर तैनात थे और दो जनवरी को उनके बंकर में विस्फोट होने के कारण वह शहीद हो गए। हरियाणा के रेवाड़ी जिले के रतनथल गांव के निवासी Shamsher Singh Chauhan Indian Army की बाईसवीं यूनिट में तैनात थे और उनकी ड्यूटी मैक लेह लद्दाख के तांगस में थी। दो जनवरी की रात को अचानक उनके बंकर में ब्लास्ट हो गया था, जिसमें Shamsher Singh Chauhan अपने साथियों को बचाते हुए पूरी तरीके से झुलस गए थे, जिन्हें गंभीर हालात में आर्मी अस्पताल में भर्ती कराया गया था। लेकिन डॉक्टरों के तमाम प्रयासों के बाद भी उन्हें नहीं बचाया जा सका और वह गुरुवार को शहीद हो गए। उनके शहीद होने की खबर से उनके पूरे परिवार सहित पूरे गांव में शोक की लहर दौड़ पड़ी थी। ये भी बताया जा रहा है कि अभी एक जनवरी को ही उनका प्रमोशन हुआ और उन्हें सूबेदार मेजर बनाया गया था। शुक्रवार को उनकी पार्थिव देह सेना के वाहन द्वारा रेवाड़ी बस स्टैंड लाई गई, जहां पहले से मौजूद क्षेत्र के लाखों लोग ने जब तक सूरज चांद रहेगा शमशेर तेरा नाम रहेगा जैसे गगनभेदी नारों के साथ उनकी अंतिम यात्रा निकाली। उनके अंतिम यात्रा में क्षेत्र के कई राजनेता सहित अधिकारी भी मौजूद रहे, जिन्होंने नर्म आंखों से पुष्प चक्र अर्पित कर शहीद को भावपूर्ण श्रद्धांजलि दी। शहीद का अंतिम संस्कार गांव के शमशान घाट पर किया गया, जहां उन्हें सेना ने गार्ड ऑफ ऑनर देकर पूरे राजकीय और सैन्य सम्मान के साथ अंतिम विदाई दी।